West Indies में खेलेगे दूसरे वंडे मैچ में टीम इंडिया ने शांदार जीत हासिल की इस जीत के हीरो रहे टीम इंडिया के स्पिनर अक्षर पटेल जिन्होंने ना सिर्फ शांदार गेंद बाजी की बल्कि इस मैच में उन्होंने एक ऐसी हाफ सेंचुरी भी जमाई जिससे अब उन्होंने अपने नाम इतना बड़ा रिकॉर्ड कर लिया है कि अब महेंदर सिंग धोनी जैसे दिगज भारतिय क्रिकेटर और पूर कप्तान भी उनसे पीछे छूट गया है तो आखिर वो कौन सा रिकॉर्ड है जिसमें इस बार अक्षर पटेल ने महेंदर सिंग धोनी जैसे बहुत बड़े बल्लेबाज टीम इडिया के पूर कप्तान को भी पीछे छोड़ दिया है क्या है ये रिकॉर्ड? क्या है अक्षर पटेल की एक खास उपलब्धी? जानने के लिए देखिए हमारी इडिया टीम इडिया के स्पिनर और बैटिंग और लांडर अक्षर पटेल ने वेस्ट इंडीज के खिलाव पोर्ट अफ स्पेन के क्वीन्स पाक ओवल मैदान पर खेली अपनी हाफ सेंचुरी की बदॉलत ऐसा काम कर दिया है जो मैंने इंडियू में खेलते हुए बड़े- काम भी कर दिया जिससे उन्होंने टीम इंडिया के सबसे काम्याब कप्तानों में से एक रहे महनसिक धोनी का रिकॉर्ड तोड़ दिया अब अक्षर ने धोनी का कौन सा रिकॉर्ड तोड़ा है ये तो आपको बताएंगे लेकिन पहले ये जानिए कि टीम इंडिया के बनाने की दर्कार थी, वहीं मैच की आखरी तीन गेदो पर भी जीत हासिल करने के लिए उसे छे रन चाहिए थे लेकन अक्षर पटेल ने काईल मेर्स की चौथी गेंट पर छक्का लगा कर मैच जीत लिया इसी के साथ अक्षर पटेल ने महेंच सिंग धोनी का एक पुराने रिकॉर्ड भी तोड़ दिया अक्षर ने रंचेज करते हुए नंबर साथ या इससे नीचे की पोजिशन पर आकर बल्ले बाजी करते हुए सबसे ज्यादा छक्के लगा लिये हैं वेस्ट इडीज के खिलाब दूसर वंडे में अक्षर पटेल ने पारी में पांच छक्के लगाए 312 रंओ की जेज में अक्षर पटेल ने सिर्फ 35 गेंदो पर 64 रंओ की ताबड तोड़ पारी खेली अक्षर पटेल की वंडे क्रिकेट की ये पहली हाफ सेंचुरी रही इससे पहले भारत के लिए रंचेज में निचले क्रम में सबसे ज्यादा छक्के एक पारी में सिर्फ तीन रहे हैं मैंसिंग धुनी ने जंबावे की खिलाब 2005 में खेले के एक मैच की पारी में नमबर साथ पर खेलते हुए तीन छक्के लगाये थे